जुहार साथ्यों जारकन राज्ये अलग हुए 20 वर्षों से अधीक हो चुके हैं और 20 वर्षों में एक-एक व्यक्ति जारकन को बहुत करीब से देखें हम जल जंगल जमीन के लोगें हमें अपने संस्कृती अपने धरोहर से बहुत प्यार हैं साथियों हमारी गर्बंधन के सरकार जारकन वासियों के भावनाओं के अनुरूप कारे कर रही है मैं धन्यवाद देना चाहती हूं हमारे मान्यय मुख्य मंत्री श्री एर्मन सोरेन जी का हमारे मान्यय मंत्री सा-CLP लीडर हमारे आलमकीर आलम जी का हमारी मानिय मंत्री राविशोय और राउजी का और समस्त मंत्री बंदू हमारे समस्त विधायक बंदू का साथियों जिस तरह से OBC वर्ड को आरक्षन देकर 27 परसंट आरक्षन देकर हमारी गरबंदन की सरकार ने OBC वर्डों का भी सम्मान रखने का उनके भावनाओं के अनुरूप कारे करने का काम किया है उसके लिए मैं बहुत बहुत अभारी हूँ मैंने सडक से सदन तक से लेकर महा सम्मेलन से लेकर हस्ताक्षा रभ्यान तक मिस्ट कॉल के संख्याओं को जुटाने तक कई ऐसे प्रयास किये और हमारी बातों को सुना गया इसके लिए मैं तही दिल से धन्यवाद देती हूँ हमारी गड़्बंदन की सरकार का जिस तरह से 1932 खत्यान अधरिन चुब जार्खन मासियों के भावनाओं के अनुरूप इसको लागू करने का कारे हमारी गड़्बंदन की सरकार के तरफ से एक सरानिय और सहसिक पदम उठाया गया उसके लिए मैं बहुत-बहुत धन्यवाद देती हूँ मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ आज पुलीस कर्मियों के लिए उनके छति पूर्थी अवकाश को जो लागू करने का कारे किया है उनको रहत दिलाने का कारे किया है मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ आम दिनबारी सेवी का सहए काम और पाढ़ा टीचर जिनका मान सम्मान रखने का कारे हमारे गडबंदन की सरकार के तरफ से किया गया मैं धन्यवाद दिना चाहती हूँ Old Pension Scheme को फिर से लाभू करने का कारे करके जो एक समाजिक सुरक्षा प्रदान करने का काम किया गया हमारे सरकारी करबचारियों को मैं धन्यवाद दिना चाहती हूँ जिस तरह से किसानों के हित में उनको लोन माफी करने का काम हमारे सरकार ने किया मैं धन्यवाद दिना चाहती हूँ जिस तरह से इतने सारे कारे जो महिलाओं के आर्थिक रूप से उनको शशक्त करने के लिए चोटे-चोटे पहल हर प्रखण में किये जा रहे उन बातों का और कई ऐसे पहल जो हमारे सरकार ने शोशित, वंचित, पिरित और यहां के मूल वासी, आदी वासी यहां के पिछले वर्गों को देखते हुए कई ऐसे आतिहासिक कारे और कदब हमारे सरकार ने उठाये हैं उनका मैं बहुत बहुत धन्यवा देती हूँ साथ ही मैं मानलिय मुख्यमंत्री जी से अनरोध करती हूँ अपने CLP लीडर आलंगीर आलंग से अनरोध करती हूँ कि हमारे जारकर में एक बहुत एहम समस्या जो हमारे विस्थापन का समस्या है उसको भी चल से जल्द उसका भी निराकरन करें हमारे विस्थापे बहुत शोशित वंचित हैं और बहुत पीड़ा सहरे हैं पीड़े तोकर हूँ हमारे सरकार के और देख रहे हैं उनसे उमीद लगाए हुए बैठे हैं उनके पीड़ा को भी हम सब को समझने की जरूत है और मैं चाहती हूँ कि जल्द ही विस्थापन आयों का गठन हो जल्द ही लाड इक्विजिशन आक्ट 2013 को लागू किया जा जो हमारे मान्य मुख्यमंत्री जी ने हमसे बाता किया था मैं चाहती हूँ कि मान्य मुख्यमंत्री जी कई ऐसे चात्र है जिनका डिजर्ट आउट नहीं हुआ है जैसे कि पजाएग सचीव होनगार का भी एशू है और कई टीचर्स का इशू है टीचर्स का एक्सयम का डिजर्ट नहीं आउट हुआ है और कई ऐसे students का issue है, कई issues जो मन्रेगा से related है और ऐसे कई सारे चुनातिया हैं हमारे सामने खड़ी जिसको ऐसे ही इसी गती में उनको भी न्याई दिलाने का कारे हमारी सरकार करेगी और मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ, कि जितने सारे उलजहनों से हमारी सरकार जैसे ही बनते ही चीजों को सुलजाने का कारे कर रही है ये बहुत ही सहसी कदम है, बहुत ही सरानिय कदम है और आप जानते हैं कि पूरो में यहाँ के शोशित, वंशित, पेड़ित, यहाँ टीचर्स का कोई मान सम्मान नहीं रखा गया, हमारी सरकार लाठी नहीं चलाती है, हमारी सरकार सम्मान देती है, पूरो में किसी ने जिस वर्ग के बारे में नहीं सोचा, यहाँ के लोगों के बारे में नहीं सोचा, वो हमारी सरकार सोच रही है, और मैं इसी तरह से आपकी आवास बंती रहोंगी, आपकी मामलों को सरकार के समक्ष लेके उनसे उसकारी को करानी के लिए हमेशा प्रयासरत रहोंगी, और क्योंकि मैं जन प्रतनिदी हूँ, अगर आपके भावनाओं के अरुप कारें नहीं कर पाओ, तो मेरा होना वेर्थ है, जन प्रतनिदी का होना बेर्थ है, और मैं चाहती हूँ, इसी तरह से हमारे मनुबल उचा रखें, हमें अपना आशिवाद, अपना साथ प्रदान करते रहें, बहुत-बहुत धन्यवाद है।